आपका नमबर जो है वो जीत चुका है एक करोड रुपए है हेलो दोस्तों जेटने रूसमा आप लोग का स्वागत है और आज आप सभी लोगों को मैं सैमसंग गेलक्सी S10 लाइट का एक फुल रिव्यू यहाँ पर देने वाला हूँ मैं दोस्तों 10 दिन से जादा हो गया है मैं इस फोन का इस्तिमाल कर रहा हूँ मेरे पास अन्बॉक्सिंग से पहले ही आ गया तो और यह जो फोन है दोस्तों बहुत ही इंप्रेसिव है यह पहला सैमसंग का ऐसा फोन है जो विदिन 40,000 मिलता है लेकिन इसमें आपको प्रेमियम फ्लैक्शिप फीचर्स मिलते हैं जी हाँ इसका अन्बॉक्सिंग हमने अलड़ी कर दिया था उसमें गिवववे भी चल रहा है तो आप जाके देख लेना मैं एक सैमसंग गिलक्सी S10 लाइट भी गिवववे कर रहा हूँ अब ये जो फोन है इंडिया में एक ही विरेंट में आया है 8GB RAM, 128GB Storage जो अच्छी बात है कि ज्यादा RAM है और ज्यादा Storage उन्होंने दिया है 40,000 रुपी की प्राइस है और 4th February से ये इंडिया में अवेलेबल हो जाएगा online, offline, हर जगा आपको description में link दिया हूँ अगर आपको interest है, आप Samsung lover से अगर आप नहीं भी है तो वाकई में ये phone चेकाउट करना ये बहुत ही impressive है मैं जब 10 दिन से इसको use कर रहा हूँ, इसने क्या-क्या मेरे साथ किया है मतलब क्या-क्या मुझे experience हुआ है, वो मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वारा हूँ अब सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके design से, इसकी build से तो वैसे पीछे की तरफ दोस्तों आपको इसमें polycarbonate back मिलता है, जिहां glass back नहीं है लेकिन यह premium material है जो Samsung इसमें इसमें इस्तिमाल किया है, जिसको Samsung बोलता है glass stick जहां, आप यह glass और polycarbonate का combination, plastic का combination आप उसको बोल सकते हैं लेकिन यहाँ पर दोस्तों बहुत ही आपको बड़िया से curved edges मिलते हैं, जब आप hold करते हैं तो grip अच्या मिलता हाथ से पिसलता नहीं है, जब आप देखें कितना भी हाथ देसा रख लो, यह पिसले गारी है इसमें अलगल colors भी है, मेरे पास यह वो prism blue है, आपको एक prism black और एक prism white भी मिलता है काफी impressive आपको colors मिलते है, white वाला थोड़ और better लगता है और साथ में यह दोस्तों आपको 186 grams का मिलता है और 8.1 mm की तिकनस पर मिलता है imagine एक flagship phone है, उसके बावजूद भी बड़ी सी battery है, बड़ी सी display है फिर भी आपको 186 grams का मिलता है तो ज्यादा बलकी नहीं है और 8.1 mm की तिकनस है, काफी slim मिलता है Samsung ने पता नहीं कैसे manage किया है, लेकिन फिर भी दोस्तों उस मामले में यह phone आपको बिलकुल भी निराशनी करेगा यह चीज़ आपको बहुत ही बड़ीया मिलती है infinity O display, बहुत ही चोटा सा बीच में circle और आपको notch मिलता है यह बिलकुल भी visible नहीं होता है जब आप कुछ भी काम करते, videos देखते, game केलते यह चीज़ आपको यहाँ पर बढ़िया मिलती है गैरेंटी देता हूँ, यह एक बड़िया चीज़ जो Samsung के इस फोन में आपको यहाँ पर मिलती है उसके बाद दोस्तों बात करते हैं, इसकी performance की तो Snapdragon 855 वाला प्रोसेसर है obviously 2019 का यह powerful flagship प्रोसेसर है पहली बार 40,000 के रेज में Samsung के फोन में हमें Snapdragon वाला प्रोसेसर मिल रहा है यह जो प्रोसेसर है, यह actually make powerhouse है कितना भी games केलो, PUBG, HDR तक चले जाओ, कोई भी game throw कर लो यह उसको आसानी जी खेल लेता है, बिल्कुल भी frame drops, lag वेगर आपको यहाँ बाद नहीं मिलेगा लेकिन gameplay कर दोस्तों क्या यह heat होता है, नहीं होता है, नहीं होता है जब मैंने इसमें game खेला, बहुत ही बड़ीया तरीकी से इसमें heat इसने maintain किया था मुझे बिल्कुल भी ऐसा कोई overheating वाले issue इस phone में नहीं मिला था में दिया है, लेकिन एक interesting fact यह है कि यह जो phone है, यह up to 45 watt के fast charging का support करता है अभी फिलाल के लिए Samsung नहीं भी खुद का 45 watt का charger तो इंडिया में लाए नहीं लेकिन जब आएगा तो आप इसमें इस्तेवाल करके और भी fast charge कर सकते हैं अब मैंने दोस्तो परसनली इसको charge किया, पूरी इसकी battery drain कर दिया था और इसके बाद जब मैंने charge पर लगाया, तो आदे गंटे में यह 60% से ज्यादा charge हो गया था मैंने कुछ pitches ली है, आप उससे अंदाजा लगा सकते हैं एक बच कर 53 मिनिट पर मैंने इसको जब चार्ज पर लगाया था उसके बाद दोस्तो एक घंटे बाद, मतलब 62-63 मिनिट के आज पास आप देख सकते हैं टाइम आपके सामने हैं, पूरा इस ते इस फोन को 100% चार्ज कर दिया था तो मतलब, एक सवाग घंटे के अंदर ही 45,000 इमिच की बैटरी को 25W को यह जो चार्ज रहे, वो फुल चार्ज करता है तो चार्जिंग के मामले में बहुती फास्ट चार्ज होता है दोस्तों, तो यह फोन आपको उस मामले में प्रॉब्लम नहीं देगा इतना भी ज़्यादा हीट भी नहीं हुआ, जब मैंने इसको चार्ज किया था, तो जुछ मैं बार बार जाके चेक कर रहा था और साथ में एक और चीज़ी है दोस्तों, कि यह फोन डेर दिन तक चल जाता है, आराम से, मैंने इसमें कल रात में मेरा बड़ा भाई आया था, सबसे बड़ा वाला भाई, वो बैटके मस वीडियो वीडियो देख रहा था, बिलकुल भी इसमें बैटरी का ऐसा कोई हाइस ड्रेन इशु मुझे अभी तक नहीं नज़र आया, तो यह फोन बैटरी, बैक अप के मामले में और चार्जिंग के मामले बना एकदम बढ़िया है, जब आप इसको पर्चेस करेंगे ना, ता आप खुद मुझे उस वक्त कमेंट करके बताना है कि हार OS भा आप में साही ब मामले में बिलकुल भी आपका वीडियो शेक नहीं करता है, आप कितना भी भाग लो, वो ऐसा एफेक्ट जो आता जब आप चलते हैं, तो वो शेकी एफेक्ट आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा, अन्नोटिसीबल होता है, कुछ वैसी आपको वीडियो कॉलिटी मिलती है, प विडियो बूटे का भी फीचर मिलता है, तो यह भी बहुत इंप्रेसिफ फीचर है, उसके लिए भी आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, पिचर कौलिटी के बात करते हैं, प्राइमरी से तो दोस्तो कमाल की पिचरにちは निकल कर कर आया तें, जो बेंगर आगर आप बुके नाइट में भी आपको वैसे काफी बढ़िया देखने को मिलते है 12 MHz का Ultra Wide Sensor है दोस्तो तो आपको अच्छे कासे Ultra Wide Shorts मिलते है आप देख सकते हैं यह मैंने Ultra Wide Shorts कुछ निकाला हूँ तो हाँ Ultra Wide में आपको अच्छे Shorts मिलते हैं Ultra Wide में पर जो Dynamic Range था दोस्तो वो आपको बढ़िया मिलता है तो यह एक चीज़ Samsung ने मेंटेन किया है 5 MHz का Dedicated Macro Sensor है तो Macro Shorts भी आपको इसमें काफी कमाल की देखने को मिलते हैं रियर कैमरा दोस्तो वो इंप्रेसिव है और अगर आप व्लॉक्स बगरा बनाते हैं तो यह कैमरा आपको बहुती बढ़िया मिल जाता है Selfie के बात करेंगे दोस्तो तो आपको 32 Megapixel की Selfie मिलती है इतना छोटा सा notch है यार उसमें उन्होंने 32 Megapixel की Selfie दे दी है और अगर आपको Selfie में भी बहुत सारे आपको Features मिलते हैं आप टोपडों का अपर्चर है, Portrait Beauty और Selfie में भी इंप्रेसिव बात है कि आप 4K वीडियो शूट कर सकते हैं अगर आपको Selfie से आप Vlog शूट करता है और अच्छे Quality की Contents देना है तो ये भी एक वो अच्छा फीचर है Selfie में और जो Quality Selfie की निकल कर आई थी दोस्तों वो बहुत ही ज़ादा इंप्रेसिव थी, जो बुके था बैग्राउंड में, वो कमाल का था Edge Detection भी दोस्तों बहुत ही बढ़िया था और हाँ, इसमें भी Selfie में भी आपको Video Bookie का Feature मिलता है तो वो भी आप यहाँ पर Selfie के वीडियो से निकाल सकते है तो जो Camera है दोस्तों वो बहुत इंप्रेसिव है और भी डेर सारे आपको Features मिलता है, अगर आप Explore करेगे तो आपको खुछ से ही पता चलेगा अब दोस्तों बात करते हैं उन Important Features की हमेशे की तरह जिसके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सबसे मेले दोस्तों आपको इसमें कोई Dedicated MicroStick Card का Slot नहीं मिलता है यार कोई ऐसा flagship phone नहीं है जो आपको अभी ज़्यादा तर Dedicated Slot डे रहा है सब कुछ Hybrid देते हैं कोई को तो देता भी नहीं Slot लेकिन इसमें आपको Hybrid Slot मिलता है अगर आपको 128 GB भी कम पड़ता है आपको Storage बनानी है तो आप इसमें जाके कर सकते हैं वैसे इसमें कोई भी notification LED light आपको नहीं मिल रही है लेकिन आपको इसमें edge lighting वाला feature मिलता है obviously AMOLED display तो आप क्या कर सकते हैं उस option को on करने के बाद जब भी आपको कोई notification आती है तो जो आपका AMOLED display तो जो lock screen है वो ही अलग-लग तरी कि आपको lights देगा, notifications देगा तो वहीं सरी आपका सारा काम हो जाएगा तो या तो फिर आप चाहें तो border रख सकते हैं या open notch के aspects रख सकते हैं तो आगर आपको notification light इसमें नहीं मिलती तो आप alternatively उसका फाइदा यहाँ पर उठा सकते हैं उसके अलवा दोस्तो बात करते हैं इसके security की तो मुझे ही बहुत ही impressive लगा है इसका under display fingerprint scanner और face unlock दोनो आप देखेंगे यह under display fingerprint scanner मैं touch करता हूँ और open हो गया मतलब काफी fast है काफी responsive हो सामने ही आपको दीख जाता है यह देखेंगे काफी बढ़िया है लेकिन यहाँ पर दोस्तो box में उन्होंने type c earphones provide किया है तो आप इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन यह दोस्तो इतनी high quality वाला earphone नहीं है यह box वाला default है तो आप चाहे तो आप अच्छे premium quality के लिए तो आपको अच्छी qualities में मिलेगी या फिस Samsung के जो birds available है उनका भी आ लेकिन हाँ आपका इस earphone से यहाँ पर काम चल जाएगा अगर मैं speaker quality की बात करता है तो आपको नीचे single speaker मिलता है मैं आपको वह भी दिखा रहेता हो आप मैं यही घाना earphone में भी सुन रहाता है तो यह speaker भी काफी decent है ज्यादा भी loud ने लेकिन आपको base इसमें वैसे काफी बढ़िया मिलते है तो यह phone में भी base अच्छा है speaker में भी आपको काफी बढ़िया base मिलता है वैसे एक और impressive चीज़ यह है दोस्तों कि आपको Android 10 मिलता है 1 UI 2 पर चलता है और यह जो UI यह बहुत impressive है कितना भी बड़ा phone क्यों ना हो one hand operation के लिए दोस्तों Samsung ने specialist को बनाया तो आप देखेंगे कितना बड़ा phone है मुझे अगर message जाना है मुझे change करना है तो मैं नीचे से ही उसके अंदर जो changes कर सकता हो और मुझे जो भी करना है settings में जाना आप देखेंगे मैं नीचे ही सब कु आपको डाक मोड बगरा मिलता है उसके बाद बहुत सारे customizations मिलते है themes, wallpapers, fonts यह सब कुछ आप यहाँ पर आगी कर सकते हैं UFS 2.1 के storage का support है LPDDR 4X वाले आपको RAM मिलती है तो आप देखेंगे कितना ज्यादा snappy है कितना बड़ी है app open close की जो speed है वो भी आपको इसमें काफी बढ़िया मिलती है तो जो UI है वो बहुत impressive है और जो storage support है वो आपको इसमें काफी बढ़िया मिलता है वैसे दोस्तों एक और चीज़ है कि आपको इसमें Widevine L1 का support मिलता है तो Amazon Prime, Netflix के अगर आपको HD contents stream करना है वो कर सकेंगे और साथ में आपको Google Cam भी मिलता है तो future में अगर क compatible होता है तो आप उसका भी यहाँ पर फाइदा उटा सकते हैं वैसे अगर कुछ pre-install apps की बात करता हूँ तो को फाल्तू के blood pairs आपको इसमें नहीं मिलते हैं आप देखेंगे कुछ है भी तो आप उसको present hold करके चाहे तो निकाल सकते हैं Facebook मुझे निकालना तो मैं निकाल सकता है यह compatible है तो मैं यहाँ पर call करता हूँ एक काम करते हैं मेरे पास बहुत सारी यूट्यूबर है लेकिन मनोच को हम लगाते मनोच सारू टेक्नोलोजी ग्यान देखते हैं तो लग गंटी बज गई है आपको आवाज आरी होगी तो यह जो यह पीस की जो audio है वो अच्छी है फूल पर रखाओ मैंने वैसे हाँ मनोच हाँ मैं एटल के सर्विस सेंटर से बोल रहा हूँ हाँ तो मैं यह बोल रहा था सार के आपका जो नंबर है हलो आपका नंबर जो जीच चुका है एक करड़ रुपए करकर अब कारोबर क्या है आपका कारोबर क्या है तो कॉल क्यों इसके अच्छी है और ऑविसल आपको डूल वोल्टी का सबोर्ट पिलता है तो आपका काम यह पर निकल जाए लाइगा वैसे एक और चीसे दोस्तों इसके अंदर आपको अगर मैं सार वेल्यू की बात करता हूँ तो जिरो पॉइंट के लिए यह सारे जो अधिशनली फीचर से वह आपको सब कुछ इसमें जो देखने को मिलता है उसके अलावा दोस्तों वैसे दोस्तों अगर मैं थोडी बहुत और चीजों के बात करूँ तो इसमें को IP रेटिंस आपको नहीं मिलती है आपको ऑविसलि जैसी की मैंने कहा इसमें गलास लेने के लिए निकल रहे थे जो आपको 60-70,000 पी की रेंज में मिलता है तो अगर आपकी बजट नहीं तो कोई बात थी 40,000 की रेंज में दोस्तों आपको Samsung Galaxy S10 Lite मिलता है जो बहुत ही ज़्यादा impressive phone है और मैं भी इसको 10 दिन से यूज़ कर रहा तो मुझे भी काफी बढ़िया लगा है वैसे आपका क्या खेल है दोस्तों इस phone के बारे में आप मुझे जरू से comment करके बताइए ऐसे ही दोस्तों full review में लाता हूँगा और आप दोगों को मैं ऐसे ही update करता हूँगा मिलते आपसे खेल दोगों के साथ तिल दे नवी ग्रेट दे और अलवे स्केफ स्माली